सारे सोत्यानों सब्स्रियकाल मैं डॉक्टर टीएस नागपाल लेजर सर्जन नागपाल सुपर स्पेशालिटी हॉस्पिटल माल रोड ब ठिंडा वलों फिर लेके हाजर होया हाँ एक नवा टॉपिक आज तक आपा बहुत सारियां लेजर लेजर दियां गल्ला कीतियां टॉपिक्स बारे होना दियां यूटिलिटीज बारे डिसकस्शन कीतियां पट कुछ लोग का नो लेजर चीज की है लेजर टकनीक है की असल देविच उस बारे थोड़ी कन्फूजन है उस दे साइड एफेक्ट बारे बहुत सारे वैम लेके लोग की साडिकल पेशन्स आंदेने के इस दा कोई साइड एफेक्ट ता नहीं है लेजरा देनाल कैंसर नहीं हो जान्दा आज मैं तो हनू एक लेजर दी लाइव डेमोंस्ट्रेशन दिखाऊंगा यह दिखान लिए के लेजर चीज की है की तकनीक है ता जो अपा यह सारे वैम परमानू दूर कर सकांगे तो लेजर एक लाइट थेरपी है एक लाइट फॉर्म है जो एक वेवल यूरोपियन सी ए अपरूवड लेजर है लेजर दी पहले कॉलिटिच बारे संजो लेजर दे अप्रूवल हुनदेने डता यूसे अफद की यूरोपियन सी ए अप्रूवलिन ए अप्रूवल ए ब्रैंडिंग दिया एक फिम हर्वा जो So European CEA and US FDA ये दोनों standardization techniques ने So हुन आपा लेजर तो नो एक मैं दिखान लगे हैं लेजर की चीज है एक लेजर फाइबर है ये नो बेर लेजर फाइबर बोल देयां ये दियां लग-लग ठिकने सुन दियां है हुन ये लेजर फाइबर की करदा है जिस तरह के साधी जो latest technique असी launch कीती है जिदे के असी 200 case मुकमल कर चुके हैं जिनना नो बहुत अच्छा result दे चुके हैं ये लेजर फाइबर एक light है बरीक जी तार है जो मेरे हाथ दे वेच ये लेजर फाइबर बोल देयां इसनो लेजर फाइबर दे विच्चों एनर्जी निकल दी है जिननों के फाइबर दी आपा फाइरिंग बोल देयां जो के मैं हलका जाता होनूं करके भी दिखा देनना क्योंकि ए जदो फाइबर हुंदा है टाइक तरह दा एदा बर्निंग एफेक्ट कोअगुलेटिंग एफेक्ट या फोटो कोअगुलेशन एफेक्ट असी उसनों बोल देयां उन एस फाइबर देनाल असी वेरिकोस वेंज ते बवासीर ए एंडो वैस्कुलर लेजर है ए लेजर फाइबर उन फाइरिंग मोड दे विच है ए दे विच अब्जर्व करो ए फाइबर थोड़ा थोड़ा साड़ रहा है ते दे विच तुवा निकल रहा है तो ए जदों तुवा निकल रहा है फाइरिंग मोड दे विच जदो ए बवासीर दे विच असी इस तार नों पानने हा एस तरह जदो ये बवासीर दे विचे तार जान दी है ए अंदर ही अंदर ओधी blood supply नू absorb, vaporize या photo coagulation है जो technical नू कहने आजी photo coagulation दे नाल ओपाइल्स दे अंदर जो blood है उनू सुका देन दी है ते ओधी जड़ तो blood supply कट कर देन दी है अठाई दे अंदर अंदर ओधी अपने आप श्रिंक होके absorb हो जान दी है वेडियोपाइल्स दी गंड है वो मास है अपने आप नॉर्मल स्किन म्युकोजा दी तरह बन जान दा है एंड इस विच जड़ियां ओपन भवासीर दे ओपरेशन हों देने वो दे विच नाल चमडी नू कटना पेंदा है गा उस दे भी साड़कुल बहुत सारी complicated cases आ रहे ने ओहोजी भी ये दे विच कोई complication नहीं है क्योंकि आपा skin नू इस दे विच कोई cutting नहीं कर रहे नंबर दो varicose veins दा इलाज जे में के मैं पहला भी अपनिया टॉक्स देती है varicose veins दे विच ए पूरा दा पूरा fiber तिन मीटर लंबा होंदा है ए नाड दे विच असी लात दे विच जो एद्दा उपर तक पालने है एड उस सारी vein नू ए फाइबर पूरी तरह सार देंदा है एड जदो ओ सुपरफिशल चड़ी varicose vein है उदी supply यसी पूरी तरह बंद कर दनने है ता सारी लात दे विच जो प्रॉब्लम्स उस varicose vein करके आ रहे हैं उख खतम हो जानने है तीसरी चीज जो असी एना नाल कर दे हैं ओ है पगंदर पगंदर तुसी सारे जान दे हो पंजाबी दे विच फोड़ा परदा है फिस्दा है उस दे विच infection हों दिए उस infection नू असी टांके लगा के या जिन्ना मर्जी अंदरों वाश भी कर लिए पूरी दरह खतम नहीं कर पांदे सीगे चीरे लगा के भी इस तकनीक दे विच की होंदा है कि जदो एना हाई टेंपरेचर एक तरह दी आपका किसे चीज नू फोटो कोगुलेट या साड़ रहे हैं बड़ी टेक्निकली आम तरह नहीं साड़ रहे अग लगा के लेजर बीम देनाल आपा इस नू सा पर रहे हैं पोटो कोगुलेट हो रहे है तो उस एरिये नू जदो असी पग अंदर दा जड़ा मूँ खोल रहे हैं लेटर नाले रस्ते दे विच इस फाइबर नू उस दे अंदर पांदे हैं उदे विच रेडियल 360 डिगरी फाइबर यूज होंदा है उस सारे जड़ा र पैटरें दे रस्ते नालो पिछे पिठ दा बिल्कुल जड़ा जीप बोटम बोल दे हैं उसनों जो बैठकाले पेशेंट्स दे विच जादा होंदा है उस दे विच जड़े तिखे वालां दे मू अंदर वड़के एक सुरंग दी तरह बना लेंदे हैं पाइलो नाइडल स इनस दर ट्रीटमेंट भी ऐसी लेजर नाल काम यापी नाल बहुत कर रहे हैं पंजिमी दुमारी जिन्नों के अपा फिशर बोल दे हैं जोके सब तो कॉमन है बवासीर तो भी जादा कॉमन है फिशर या व्याईया उस दे विच की कर दे हैं आसी व्याईया की हुनिया ने व्याईया ने जखम, जखम किस तरह बनदा है जदो अपा लेटरिंग जडी है, हाड है, कॉंस्टिपेशन है ओ लेटरिंग जदो लग के लंग दी है जखम इकवारियों कर जान दी है ओ जखम क्यों बनदा है आम तो औरते कब जीदे कर रहनों जखम बन देने जदो फिर जखम बन जान देने ताओं मास नू उत्थो श्रिंक कराके ओ स्फिंग्टर नू तोड़े स्प्रिंग नू टाइट कर जान देने तो असी ये दे विच जड़ा है प्रोसीजर कर दे है उस दा नाम है लेजर लेटरल इंटरनल स्फिंग्टर आटमी जजदे नाल ये देनाल असी ट्रीट कर रहे हैं इस तो इलावा कोई भी वैस्कुलर ट्यूमर जिदे विच के ब्लीडिंग दा रिस्क है ये लेजर उसले ही कामान दी है कोई भी गंड जिनू के जड़ तो कड़ना हुए बिना पिछे रैंद छड़े क्योंकि आहम तोरते ट्यूमर से ही ड प्लस सानुचीरा लगान दी लोड नहीं पैंदी किते वी जितने साधी उंगला या हाथ नहीं भी पहुंच सकते ये लेजर फाइबर उस गहराई विच जाके भी काम करता है बिना साइड एफेक्ट दे काम करता है तो इस दा कोई भी कैंसर रिलेटेड साइड एफेक्ट जिन्यावी साधिया रसर्चिज ने जिन्यावी स्टडीज ने किते कोई हो जान नहीं नोटेड क्योंकि तुसी आप समझ सकते हो कि एक सिंपल लाइट नर्जी नुवासी टार्गेट करके लेजर बीम दे विच कनवर्ट कीता गया है एंड ए किन्ने सौ सालानिया रसर्च ते एह सारे आदे ट्रीटमेंट्स कर रहे हैं ता एदा लाहा जरूर लओ दी